बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली। आज मैं आप सबके साथ बहुत ही मज़े के मिनी चिकन पॉकेट की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। बहुत ही ज़बरदस्त और डिलीशियस बनते हैं ये। इसके साथ ही मैं इस वीडियो में आपके साथ परफेक्ट पीटा ब्रेड की रेसिपी भी शेयर करने जा रही हूँ। तो आप वीडियो को पूरा एंड तक ज़रूर देखें, इसके बिल्कुल भी ना करें। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। सबसे पहले हम एक कप में ले लेंगे आधा कप हल्का गर्म पानी। पानी आपको इतना गर्म लेना है कि आप उसमें जब फिंगर डालें तो आपकी जो फिंगर है वो उसको बर्दाश्त कर सके, उतना गर्म होना चाहिए। ज़्यादा गर्म ले लेंगे तो जो ईस्ट है वो डेड हो जाएगी। इसमें हम एक टेबल स्पून डाल देंगे पिसी हुई चीनी और 1.5 टीस्पून डाल देंगे Dry yeast. INGREDIENTS की लिस्ट आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे, तो आप वहाँ पे ज़रूर चेक कर लें। इसे हम मिक्स कर लेंगे अच्छे से और फिर कवर करके रख देंगे साइड में तो पाँच से दस मिनट के लिए, जब तक कि जो ईस्ट है वो एक्टिवेट नहीं हो जाता। और दूसरी तरफ बोल में हम ले लेंगे तीन कप मैदा। इसमें हम 1.5 टीस्पून ऐड कर देंगे नमक, दो टेबल स्पून ऐड कर देंगे रिफाइंड ऑयल और अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे हाथों से। मिक्स करने के बाद हम इसमें ईस्ट वाला मिक्सचर ऐड करेंगे। तो ये देखिए यहाँ पर जो ईस्ट है वो काफ़ी अच्छे से एक्टिवेट हो गई है। ये देखिए बिल्कुल फूल के ये ऊपर तक आ गई। मैं आपको दिखाती हूँ। ये देखिए यहाँ तक पानी है और इसके ऊपर पूरी ईस्ट की ये फोम है। ये देखिए, तो अब हम इस मिक्सचर को डाल देंगे इसके अंदर और साथ ही में मैंने बगल में गर्म पानी भी रखा हुआ है, गुनगुना पानी है वो, जिससे हम इसका डो लगाएंगे। तो पहले आप ईस्ट वाला मिक्सचर डाल के इसे अच्छे से मिक्स कर लें। धीरे धीरे हम इसमें गुनगुना पानी ऐड करेंगे और इसका एक चिपचिपा सा डो लगा लेंगे। डो जो है वो आपके हाथों पे चिपकना चाहिए, बिल्कुल वैसा हमें डो चाहिए। तो आप थोड़ा थोड़ा करके इसमें गुनगुना पानी ऐड करें। ये देखिए यहाँ पर मैंने चिपचिपा सा डो इसका लगा लिया है। अब हम इसे सरफेस पे रखेंगे और इसे हमें नीट करना है इस तरह से स्ट्रेच एंड फोल्ड मेथड से। ये देखिए आपको इसे स्ट्रेच करना है, फिर फोल्ड करना है, स्ट्रेच करना है, फिर फोल्ड करना है। इसी तरह से आपको इसे नीट करना है जब तक ये बिल्कुल चिकना नहीं हो जाता और आपके हाथों पे और सरफेस पे चिपकना बंद नहीं कर देता, तब तक आपको इसे नीट कर लेना है। दस मिनट टाइम लग जाता है इसमें। ये देखिए इस तरह से आप इसे नीट कर लें। पहले मैंने इसमें दो टेबल स्पून ऑयल डाला था, मैंने यहाँ पर बाद में दो बार में एक टेबल स्पून और डाला है, हाफ हाफ करके। जब ये आपके हाथों पे ज़्यादा चिपके तो आप अपने हाथों को ऑयल से ग्रीस कर सकते हैं, थोड़ा सा तेल लगाकर फिर आप इसे नीट करें। तो ये देखिए यहाँ पर जो डो था हमारा रेडी हो गया है, बिल्कुल चिकना और स्मूथ सा। ये देखिए नहीं तो ये सरफेस पे चिपक रहा है, नहीं तो हाथों में चिपक रहा है। आप देख सकते हैं पहले ये कितना चिपक रहा था। तो बस ये हमारा डो रेडी है।
इसे हम उसी बोल में रख देंगे प्रूफ होने के लिए। तो इसमें हम थोड़ा सा ऑयल भी लगा देंगे इसके ऊपर और नीचे की तरफ भी, जिससे कि जब ये राइज़ हो तो ये बोल में चिपके ना। तो आप नीचे की तरफ और साइड साइड में भी इसमें ऑयल लगा दें अच्छे से। और अब हम इसे कवर कर देंगे क्लीन रैप से और इसे रख देंगे गर्म जगह पर, जिससे कि ये अच्छे से प्रूफ हो जाए। इसमें एक से डेढ़ घंटा या फिर दो घंटा भी लग सकता है, डिपेंड करता है वेदर पे। तो आप इसे गर्म जगह पर रख दें जब तक कि अपने साइज़ में डबल या फिर ट्रिपल ना हो जाए। और तब तक हम इसकी फिलिंग रेडी कर लेंगे। इसके लिए मैंने पैन में दो बड़े चम्मच तेल ले लिया है। इसमें हम डाल देंगे अदरक और लहसुन का पेस्ट और इसे हमें भून लेना है लो फ्लेम पर दो मिनट के लिए, जिससे कि अदरक और लहसुन का जो रॉ फ्लेवर है वो चला जाए। और जब अदरक लहसुन भुन जाएगा तो हम इसमें डाल देंगे Boneless chicken, जिसे मैंने बिल्कुल छोटा छोटा कट किया, आप देख सकते हैं। आप चाहे तो इसे इससे भी छोटा चॉप कर सकते हैं, बिल्कुल बाइट साइज़ का आपको इसे चॉप करना है। तो इसे हम डाल देंगे इसके अंदर, ये 200 ग्राम है। इसे डालने के बाद हमें इसे कुक करना है जब तक कि जो पूरा चिकन है वो वाइट नहीं हो जाता। इस टाइम पे आप गैस का फ्लेम मीडियम टू हाई पे कर सकते हैं। मीडियम टू हाई फ्लेम पर हम इसे कुक कर लेंगे जब तक कि ये अच्छे से वाइट नहीं हो जाता। और ये सारे पीसेस आपस में चिपकने भी लगते हैं, तो आप साथ ही साथ इसको चम्मच से अलग भी करते रहें। ये देखिए जैसे मैं कर रही हूँ, ये सब आपस में चिपकने लगते हैं, तो आपको इसे अलग भी करते रहना है साथ ही साथ। तो ये देखिए यहाँ पर चिकन जो है वो वाइट हो गया है। अब हम इसमें स्पाइसेस ऐड करेंगे। यहाँ पर मैंने इसमें डाल दिया वन फोर्थ टी स्पून काली मिर्च पाउडर, एक छोटा चम्मच चाट मसाला, एक छोटा चम्मच चिली फ्लेक्स, नमक ऐड करेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग। इसके साथ इसमें जाएगी दो टेबल स्पून दही और हम इसे अच्छे से मिक्स करके कुक करेंगे करीब दो से तीन मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर। तो आप इसे इस तरह से चलाते हुए पका लें जब तक कि जो दही का मॉइस्चर है वो ख़त्म नहीं हो जाता, तब तक के लिए हमें इसे पका लेना है। दो मिनट बाद हम इसमें डालेंगे वन थर्ड कप स्लाइस किया हुआ अनियन, वन थर्ड कप हरी वाली शिमला मिर्च और वन थर्ड कप मैंने लिया है ये लाल वाली शिमला मिर्च। आप रेड कलर के लिए यहाँ पर टमाटर भी यूज़ कर सकते हैं, बस आपको टमाटर का बीज निकाल कर उसे यूज़ करना है और टमाटर थोड़ा टाइट होना चाहिए। साथ में वन टेबल स्पून हम इसमें ऐड कर देंगे लेमन जूस और इसे मिक्स करके हम हाई फ्लेम पे एक से दो मिनट के लिए सौते करेंगे, जिससे कि प्याज और शिमला मिर्च जो है वो हल्के से कुक हो जाए। इन्हें पूरा कुक नहीं करना है, सॉफ्ट नहीं करना है। तो ये देखिए यहाँ पर इसे मैंने दो मिनट के लिए पका लिया है और अब हम इसके बीच में इस तरह से जगह बनाएंगे और इसमें एक कटोरी रख देंगे। गैस का फ्लेम बंद करके हम इसके अंदर रख देंगे चलता हुआ कोयला। इसके ऊपर डाल देंगे एक चम्मच देसी घी और फ़ौरन हम इसे कवर कर देंगे, जिससे कि कोयले का अच्छा सा अरोमा और खुशबू इसके अंदर आ जाए और आपको स्मोकी फ्लेवर मिले इसका। तीन चार मिनट के लिए आप इसे कवर करके छोड़ दें। तो ये हमारी बहुत ही मज़े की चिकन की स्टफिंग जो है वो रेडी हो गई है और अब हम इसे रख देंगे ठंडा होने के लिए। और अब हम बना लेंगे एक बहुत ही मज़े की सॉस। इसके लिए मैंने यहाँ पर वन थर्ड कप ले लिया है मेयोनीज़। इसके बाद हम इसमें डाल देंगे दो टेबल स्पून टमाटो केचप।
दो tablespoon red chilli sauce. इसके बाद इसमें जाएगा वन फोर्थ टी स्पून विनेगर या फिर lemon juice, half teaspoon red chilli powder और वन फोर्थ टी स्पून या फिर उससे भी कम हम इसमें नमक ऐड करेंगे। और अब हम इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो ये हमारी बहुत ही मज़े की सॉस बन के रेडी हो गई है, जिसे आप और भी कई रेसिपीज़ में यूज़ कर सकते हैं। इसका टेस्ट बहुत ही मज़े का है और आसानी के लिए मैं इसे पाइपिंग बैग में फ़िल कर रही हूँ, जिससे कि इसे असेंबल करते टाइम आसानी हो। तो यहाँ पर मैंने इसे पाइपिंग बैग में फ़िल कर लिया। आप चाहे तो इसे ऐसे ही यूज़ कर सकते हैं, बस स्पून से भी आप आ, कर सकते हैं यूज़। मैंने बस आसानी के लिए ऐसा किया है। इसे भी हम साइड में रखेंगे। यहाँ पर मैंने ले लिया है एक कप पत्ता गोभी, जिसे मैंने पतला पतला स्लाइस किया है। इसमें हम दो टेबल स्पून मेयोनीज़ के ऐड करेंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे तो हमारा कैबेज का बहुत ही मज़े का सैलेड भी रेडी हो जाएगा। ये देखिए, ये हमारा सैलेड रेडी है, इसे साइड में रख देते हैं। और यहाँ पर हमारा जो डो है वो भी अपने साइज़ में ट्रिपल हो गया। आप देख सकते हैं कि ये काफ़ी अच्छे से राइस हो गया है। तो अब हम इसमें एक मुक्का मार के इसके अंदर का सारा जो एयर है वो निकाल देंगे और इसे हम दो पार्ट में डिवाइड कर लेंगे और इसे बेलना है अब हमें। आप चाहे तो पूरा भी एक साथ बेल सकते हैं, लेकिन मैंने इसे दो पार्ट में डिवाइड किया है जिससे कि हैंडल करना थोड़ा इजी हो जाए। तो अब हम अच्छे क्वांटिटी में यहाँ पर मैदा जो है वो डस्ट करेंगे, जिससे कि ये सरफेस पे बिल्कुल भी चिपके ना। और अब हम इसका बॉल बना के बीच में रखेंगे, इसे हल्का सा फ्लैट कर लेंगे हाथों से। मैदा आपको अच्छे से स्प्रिंकल कर देना है जिससे कि ये चिपके ना। और अब हम इसे बेल लेंगे। इसे आपको रोटी से थोड़ा मोटा बेलना है क्योंकि ये मैदा है तो थोड़ा श्रिंक भी होता है। और जब हम इसे कुक करेंगे तो ये अपने साइज़ में डबल हो जाएगा। आपको जितना ये इस टाइम दिख रहा है ये इसका डबल हो जाएगा, आपको इस बात का ध्यान रखना है। यहाँ पर मैंने एक ग्लास ले लिया है जिसका डायमीटर है थ्री इंच। तो इसे अब हम कट करेंगे इस ग्लास की हेल्प से, तो हमारे मिनी मिनी पीटा पॉकेट्स जो हैं वो रेडी हो जाएंगे। तो इस तरह से आप इसे कट कर लें। तो ये देखिए सारे मैंने कट कर लिए हैं और जो एक्सेस डो है उसे हम हटा देंगे और इसे हम एक प्लेट पर रखते जाएंगे। ये देखिए, तो यहाँ पर मैंने फ़र्स्ट बैच को डायरेक्ट बेल के कट करके उसे कुक किया था, जिसकी वजह से जो हमारे पीटा ब्रेड्स थे वो अच्छे से फूले नहीं थे। जो pitabread के अंदर परफेक्ट पॉकेट बनती है वो नहीं बन बनी थी क्योंकि ये फूले नहीं थे, राइज नहीं हुए थे और हमने इन्हें रेस्ट नहीं दिया था। तो आपको इसे रेस्ट देना बहुत ज़रूरी है। बाद के जो बैचेज़ मैंने बेले थे उसे मैंने रेस्ट के लिए रख दिया था हाफ एन आवर के लिए। तो ये देखिए मैं आपको पहला वाला दिखा देती हूँ। वैसे इससे भी mini chicken pockets जो हैं वो बहुत ही आराम से बन जाते हैं, लेकिन अगर आपको परफेक्ट वो pitabread वाला पॉकेट चाहिए तो इसके लिए आपको इसे रेस्ट देना होगा। कम से कम बीस से पच्चीस मिनट या फिर हाफ एन आवर के लिए आप इसे रेस्ट पे रख दें। उसके बाद आपके सारे पीटा ब्रेड्स जो हैं वो बलून की तरह फूलेंगे। ट्रस्ट मी, एक भी pitabread आपका फेल नहीं होगा, इस तरह से नहीं बनेगा। तो इसे हमें कुक करना है मीडियम फ्लेम पर। ये देखिए बिना रेस्ट दिए कुछ इस तरह से बनेगा।
ये भी ख़राब नहीं है, इससे भी अच्छे खासे mini chicken pockets बन जाते हैं। ये देखिए अब हम इसे निकाल लेंगे और ये है मेरा दूसरा बैच जिसे मैंने रेस्ट दिया था और आप देख सकते हैं कि ये किस तरह से फूल रहा है। और गैस का फ्लेम भी आपको मीडियम और हाई के बीच में रखना है, इस बात का आपको ध्यान रखना है कि टेम्परेचर जो है वो भी परफेक्ट होनी चाहिए। तो आपको इसे लो फ्लेम पर कुक नहीं करना है, मीडियम और हाई के बीच में करना है। तो आपके सारे पीटा पॉकेट्स जो हैं वो इसी तरह से फूलेंगे। तो यहाँ पर हमारी सारी चीज़ें जो है वो रेडी हुई हैं। ये हमारा चिकन, ये है हमारा कैबेज और मेयो का मिक्सचर और यहाँ पर सारे पीटा ब्रेड्स मैंने बना लिए हैं और ये है हमारी सॉस जो हमने बना ली थी पहले ही। सारी चीज़ें रेडी हैं, अब हम इसे असेंबल करेंगे। तो सबसे पहले मैंने ये जो फूले वाले पीटा ब्रेड्स थे वो लिए हैं, वो मैं आपको दिखा देती हूँ। इसके बाद मैं आपको जो नहीं फूले थे उसमें भी बनाकर दिखाऊंगी। तो आपको इसे इस तरह से नाइफ़ से कट कर लेना है, छुरी से। ये देखिए इसके अंदर बिल्कुल परफेक्ट पॉकेट बने हुए हैं, बहुत ही ज़बरदस्त यहाँ पर पीटा ब्रेड्स बने हैं, ये देखिए। तो सबसे पहले हम इसके अंदर लगा देंगे सॉस, आप जितनी चाहे उतनी लगा सकते हैं। और इसके बाद हम इसे इस तरह से मिला देंगे जिससे कि जो सॉस है वो पूरे पीटा ब्रेड्स में अच्छे से फैल जाए। और अब हम इसमें डाल देंगे ये कैबेज और मेयो वाला सैलेड, दो चम्मच आप इसमें डाल दें। इसके बाद इसमें डाल देंगे ये चिकन वाली स्टफिंग, ये भी हमें दो से तीन चम्मच इसमें डाल देना है। तो ये देखिए ये हमारे बहुत ही ज़बरदस्त से mini chicken pockets बन के रेडी हो गए हैं। आप देख सकते हैं कि कितने क्यूट लग रहे हैं ये और बहुत ही टेम्पटिंग है, बहुत ही मज़े के बने थे। इस रेसिपी को आपको लाजमी ट्राई करना है। और यहाँ पर ये जो हमारे पीटा ब्रेड्स नहीं फूले थे ये मैं उसका आपको बनाकर दिखा देती हूँ। तो सबसे पहले आपको इसे नाइफ़ की हेल्प से सेंटर तक कट कर लेना है, जिस तरह से मैं वीडियो में कर रही हूँ। ये देखिए बिल्कुल सेंटर तक आप इसे कट करें। और सेंटर तक कट करने के बाद हम उसी छुरी से अंदर की तरफ इसके इस तरह से करके पॉकेट बना देंगे। अंदर डाल के ये देखिए ये हमारा पॉकेट बन गया है। तो सबसे पहले फिर से हम इसमें लगा देंगे सॉस, बिल्कुल उसी तरह से इसे भी हम असेंबल कर लेंगे। और इसके बाद हम ये कैब-, कैबेज और मेयो वाला जो सैलेड है वो लगा देंगे। दो चम्मच आप इसमें डाल दें। इसके बाद ये रख देंगे ये चिकन वाली स्टफिंग। तो ये देखिए ये हमारी बिना फुली हुई जो पीटा ब्रेड थी उसमें भी बहुत ही मज़े की ये बन गई है, बिल्कुल परफेक्ट, कोई भी डिफरेंस नहीं आता है। तो आप इसे दोनों में से किसी भी मेथड से ट्राई कर सकते हैं। बहुत ही मज़े की रेसिपी है, तो आपको इसे लाजमी ट्राई करना है और मुझे अपना फीडबैक भी देना है। मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।